हेलो फ्रेंड्स, शादी की तो आज हम बनाएँगे कच्ची मूंग का निमोना। तो कच्ची मूंग को हमने छील के दाना निकाल लिया, उसके बाद पीस लिया, इधर रख दिया कढ़ाई। कढ़ाई गर्म होने के बाद उसमें डाल दिया तेल। तेल गर्म होने के बाद मेथी, थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा सौंफ। और सौंफ से निमोना का टेस्ट फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा आता है। अब इसको थोड़ी देर पकने देंगे। और यहाँ तड़का पक गया। अब इसमें हम डाल देंगे पिसा निमोना। इसको दो मिनट पकाना है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। अब इसमें हम डालेंगे उबला हुआ आलू। आप कच्चे आलू का भी बना सकते हैं, हम उबले आलू का बना रहे हैं। अब इसमें डालेंगे हल्दी, लहसुन, प्याज, अदरक का पेस्ट, लाल मिर्च। अब थोड़ा सा डालेंगे काश्मीरी मिर्च कलर के लिए। अब इसमें डालेंगे गरम मसाला, धनिया पाउडर। अब इसको अच्छे से मिलाएँगे और थोड़ी देर बहुत अच्छे से मसाले को पकाएँगे फ्रेंड्स। यहाँ देखिए मसाला पक रहा है। और फ्रेंड्स मसाला पक गया, अब इसमें हम पानी डाल रहे हैं। अब इसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। अब इसे हम ढक के पका लेंगे। और ये देखिए कच्ची मूंग का निमोना बनकर रेडी है।